Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही important topic Kepler's law of planetary motion के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि Classical Mechanics का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपके एग्जाम्स में 10 मार्क्स का क्वेश्चन आता है। साथ ही साथ हम लोग इसका फुल derivation भी करने वाले हैं, तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा, आपके डाउट जरूर क्लियर होंगे। चलिए शॉर्ट में जान लेते हैं Kepler's law क्या होता है, फिर उसके बाद derivation करते हैं। तो केपलर्स ने तीन लॉज दिए थे planetary motion यानी प्लैनेट के मोशन को डिफाइन करने के लिए अराउंड द सन। तो देखिए पहला लॉ ये है कि orbit of a planet is an ellipse. जो प्लैनेट का ऑर्बिट होता है, मतलब प्लैनेट जिसमें घूमता है, वो इलिप्स शेप का होता है। इलिप्स शेप मतलब कुछ इस तरीके के शेप का होता है, आपको पता चला। इसमें सन जो होता है वो एक फो, फो, फोकस पे होता है। अब देखिए इसके दो फोसाई होते हैं। फोसाई मतलब प्लूरल ऑफ फोकस, फोकस का प्लूरल होता है फोसाई। तो एक फोकस पे आपका सन होता है और प्लैनेट इलिप्स, इलिप्टिकल ऑर्बिट यानी कि इलिप्स में घूमता है। ये आपको पता चला, फर्स्ट लॉ है। सेकेंड लॉ ये है the radius vector drawn from the centre of mass. अब देखिए यहाँ पे एक प्लैनेट है, यहाँ पे एक सन है। सन जो होगा वो 99.9% होगा कंपैरिजन टू प्लैनेट, मास की बात करें तो। अब सेंटर ऑफ मास का मतलब आप समझिए, देखिए जैसे कोई बॉडी होता है तो उसको हम बैलेंस करते हैं सेंटर ऑफ मास से, यानी कि लगभग बीच में होता है। अगर वेट हर तरफ डिस्ट्रीब्यूटेड है, मास हर तरफ डिस्ट्रीब्यूटेड है बराबर, तो बीच में होगा कहीं, इस तरीके से हम बैलेंस कर सकते हैं। लेकिन अगर इन दोनों की बात करें तो यहाँ पे पूरा मास यहाँ पे है और यहाँ पे तो बहुत नेग्लिजिबल है, तो इसका सेंटर ऑफ मास लगभग सन के आसपास होगा। तो सन के आसपास यानी सेंटर ऑफ मास से अगर हम ड्रॉ करते हैं इस तरीके से, तो प्लैनेट जो होगा वो इक्वल एरिया को स्वेप्ट करेगा इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम। मतलब कि 5 सेकंड में यहाँ से यहाँ गया तो कुछ ना कुछ एरिया बना, और 5 सेकंड में यहाँ से यहाँ गया तो भी कुछ ना कुछ एरिया बना। ये एरियाज जो होंगे आपस में इक्वल होंगे, यानी कि इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में प्लैनेट जो होगा वो इक्वल एरिया को स्वेप करेगा। दैट मीन्स एरियल वेलोसिटी जो होगी वो कांस्टेंट होगी। एरियल वेलोसिटी क्या होगी? कांस्टेंट होगी। Body under central force, central force मतलब सन की वजह से ही तो फोर्स लग रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स, तो ये central force का एग्जाम्पल है। तो ये आपको समझ में आया। थर्ड लॉ ये है कि square of time period of body revolving around the centre of mass is proportional to the cube of semi major axis. देखिए ये आपका मेजर एक्सिस होता है, ये माइनर एक्सिस होता है। इसको हम लोग सिंपली ए से लिखते हैं, ये ए है, ये ए है, ये बी है, ये बी है, इस तरीके से। तो टाइम पीरियड जो होगा, मतलब कि इसके घूमने की जो टाइम होगा वो इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा क्यूब के। मतलब देखिए यहाँ पे जैसे कि बड़ा अगर ऑर्बिट हो गया तो उसको घूमने में ज़्यादा टाइम लगेगा, और बड़ा हो गया तो और ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसीलिए हमने लिख दिया T square is directly proportional to R cube. R को यहाँ पे आप लोग ए लिख दीजिए क्योंकि हम लोग ए से लिखते हैं ज़्यादातर। तो ये आपको समझ में आया कि भाई टाइम पीरियड बढ़ेगा, कब बढ़ेगा? जब आपका सेमी मेजर एक्सिस बढ़ेगा। भाई बड़ा होता जाएगा ऑर्बिट तो आपका टाइम भी बढ़ेगा। ये आपको क्लियर है। अब चलिए इसका करते हैं derivation. तो derivation करने के लिए हमें इनवर्स स्क्वायर लॉ जानना पड़ेगा। इनवर्स स्क्वायर लॉ क्या होता है? देखिए इनवर्स स्क्वायर लॉ ये है कि फोर्स जो होगा वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा वन बाई आर स्क्वायर के। मतलब ये है कि जैसे जैसे डिस्टेंस आपकी बढ़ेगी वैसे वैसे फोर्स का प्रभाव क्या होगा, कम पड़ता है। जैसे यहाँ पे सन है तो इस प्लैनेट को ज़्यादा फोर्स से खींचेगा, यहाँ पे अगर है तो इस प्लैनेट को कम फोर्स से खींचेगा, तो फोर्स है इनवर्सली प्रोपोर्शनल। अब देखिए एफ इज इक्वल टू यहाँ पे प्रोपोर्शनल हटाएंगे तो कांस्टेंट हम ले लेंगे के बाई आर स्क्वायर। यहाँ पे माइनस इसलिए लेते हैं क्योंकि ये अट्रैक्टिव होता है, अट्रैक्टिव नेचर की वजह से ही हम लोग निगेटिव साइन को लेते हैं। अब देखिए for conservative force, conservative force के लिए हम जानते हैं force is equal to minus del V upon del R. ये क्या चीज़ है भाई, देखिए इसका मतलब यह है कि force is equal to minus gradient of potential, gradient of potential. अब ग्रेडियंट जो होता है वो जस्ट डिफरेंशिएशन होता है, पार्शियल डेरिवेटिव होता है। जैसे यहाँ पे आर के रिस्पेक्ट में आपको क्या करना है, इसका डिफरेंशिएशन करना है, तो ये होता है फोर्स का formula, F is equal to minus del V by del R. ये आपको समझ में आया, ये आपको समझ में आया। अब देखिए इन दोनों को हम कर सकते हैं इक्वल, तो इक्वल करते हैं तो माइनस और माइनस कैंसिल हो जाएगा, K by R square is equal to del V by del R. तो del V is equal to हम लिख सकते हैं यहाँ पे के बाई आर स्क्वायर और डेल आर को इधर भेज देंगे, तो ये आपको क्लियर है। अब इसको इंटीग्रेट करते हैं तो डेल वी का हो जाएगा वी और के बाई आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन होगा माइनस के बाई आर. इसको आपको इंटीग्रेशन करना आना चाहिए, कैसे भाई, देखिए इसको आप लिख सकते हैं के बाई आर माइनस टू, इस तरीके से लिख सकते हैं के बाई आर माइनस टू। अब इसका इंटीग्रेशन देखिए, यहाँ पे जो आपका के है वो कांस्टेंट है तो हम आर माइनस टू का इंटीग्रेशन करेंगे और किसके रिस्पेक्ट में है, डी आर के रिस्पेक्ट में। तो ये हो जाएगा आर एन प्लस वन होता है फॉर्मूला में और एन प्लस वन, तो यहाँ पे हो जाएगा R to the power minus one upon minus one, तो यहाँ पे माइनस वन बाई आर हो जाएगा। समझ में आया आपको? ये देखिए यहाँ पे माइनस वन बाई आर और के कांस्टेंट है तो के को हमने ऐसे ही लिख दिया। तो ये है इसका इंटीग्रेशन और सी कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, जब इंटीग्रेशन करते हैं तो कांस्टेंट कुछ ना कुछ आता है। For C is equal to zero, V is equal to minus K by R हो जाएगा। ये आपका आ गया पोटेंशियल। तो ये आपको इतना आई होप क्लियर होगा पूरा। अब चलिए आगे धीरे धीरे बढ़ते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए इस मोशन को हम लोग स्पेसिफाई करने के लिए यूज करेंगे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट का नहीं बल्कि पोलर कोऑर्डिनेट। पोलर कोऑर्डिनेट का हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं जब हमारा मोशन सर्कुलर होता है, एलिप्टिकल होता है, तो हम लोग कोऑर्डिनेट यूज़ करते हैं आर और थीटा। क्या यूज़ करते हैं? आर और थीटा। तो यहाँ पे भी वही करेंगे। This motion can be specified by two degrees of freedom, और यहाँ पे हम लोग दोनों डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या यूज़ करेंगे, पोलर कोऑर्डिनेट का। क्लियर है? आप देखिए अगर हम आर का डिफ्रेंशिएशन करते हैं, यानी कि ये हमारा डिस्टेंस है, इसका डिफ्रेंशिएशन टी के रिस्पेक्ट में करते हैं तो इसको हम लोग आर डॉट लिखते हैं। आपको मालूम है already, d theta by d t करते हैं तो इसको हम लोग थीटा डॉट लिखते हैं, ऐसे हम लोग लिखते हैं। तो ये आपको ऑलरेडी पता है। अब देखिए इसको हम लोग पोलर कोऑर्डिनेट के रूप में करेंगे। अब हमें इसका क्या चाहिए, Lagrangian चाहिए। क्या चाहिए, Lagrangian. तो Lagrangian जो होता है वो होता है T minus V. Lagrangian of a system क्या होता है, टी माइनस वी. तो यानी कि kinetic energy minus potential energy. तो काइनेटिक एनर्जी हमारा ये होगा और पोटेंशियल एनर्जी ये होगा। यहाँ पे आर हमने इसलिए लिखा है क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी जो होता है वो पोजीशन का ही फंक्शन होता है, उस वो एंगल पे डिपेंड नहीं करता है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे आर लिखा हुआ है। अब आप सोच रहे होंगे ये काइनेटिक एनर्जी कैसे आ गया, तो इसको समझिए। देखिए यहाँ पे।
काइनेटिक एनर्जी यहाँ पे आएगा one by two M R dot square भाई, आपका इसके लिए हो जाएगा आर के लिए। अब आर मतलब वेलोसिटी है, आर डॉट का मतलब क्या है, वेलोसिटी है, तो वेलोसिटी का स्क्वायर हो गया। अब ये क्या चीज़ है, ये एंगुलर है, ये क्या है, एंगुलर है, तो इसको हम कैसे लेकर आएंगे ये हमें समझना है। देखिए यहाँ पे देखिए एंगुलर वेलोसिटी जो होता है, जैसे कि मान लीजिए आपने linear velocity v is equal to R theta dot पढ़ा है, ये आपका थीटा डॉट जो होता है वो एंगुलर वेलोसिटी होता है। क्या होता है, एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी, क्योंकि भाई एंगल से मूव कर रहा है ना, यहाँ पे, यहाँ पे दो वेलोसिटी है ना, एंगुलर वेलोसिटी है और लीनियर वेलोसिटी है। तो v is equal to R theta dot होता है, तो one by two M V square हमारा ये होता है, हम जानते हैं। तो one by two M V की जगह पे क्या लिख देंगे, आर थीटा डॉट का स्क्वायर, यानी कि आर स्क्वायर थीटा डॉट का स्क्वायर। अब आपको समझ में आया ये कहाँ से आया, तो इस तरीके से ये आया, ये देख सकते हैं आप, one by two M R dot square plus one by two M R square theta dot square. तो ये आपका kinetic energy minus potential energy. Potential energy angle पर डिपेंड नहीं करता, केवल डिस्टेंस पर डिपेंड करता है। तो ये है आपका Lagrangian, ये आपका यहाँ से यहाँ तक काइनेटिक एनर्जी यानी टी है, ये पोटेंशियल एनर्जी है, इसको इक्वेशन फाइव कह दिया। अब देखिए आगे, इसको हमें सॉल्व करना है पहले थीटा के रिस्पेक्ट में, क्योंकि दो कोऑर्डिनेट हैं, तो एक बार हम Lagrangian को थीटा के रिस्पेक्ट में सॉल्व करेंगे, एक बार आर के रिस्पेक्ट में। तो पहले चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं थीटा के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ पे देखिए हम लोग को ज़रूरत होती है, जो Lagrangian होता है d by d t del, del L upon del theta dot minus del L upon del theta is equal to zero, ये हमें मालूम है, ऑलरेडी हम लोग कई वीडियोस में पढ़ चुके हैं। अगर नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप देखिए ये होता है d by d t t d t upon delta L upon delta Q dot, Lagrangian में बता रहा हूँ आपको, minus del L upon del Q is equal to zero. Q है यहाँ पे जनरलाइज्ड कोऑर्डिनेट, तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट हम थीटा का यूज़ कर रहे हैं तो थीटा डॉट हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे थीटा हो जाएगा। समझ में आया आपको? ये है लैग्रांज इक्वेशन ऑफ मोशन। तो अब हमें क्या करना है, यही सॉल्व करना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, del L upon del theta dot निकालना पड़ेगा पहले एक बार, फिर इसके बाद del L upon del theta निकालना पड़ेगा। तो del L upon del theta dot क्या होगा, यहाँ पे देखिए इसको डिफ्रेंशिएट करिए एल को, एल को ही तो डिफ्रेंशिएट करना है थीटा डॉट के रिस्पेक्ट में, तो ये जो होगा आपका जीरो हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे थीटा डॉट नहीं है। और इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, यहाँ पे देखिए इसका हो जाएगा one by two into two M R square theta dot. ये आपको समझ में आया भाई, इसका हो जाएगा टू थीटा डॉट, समझ में आया, टू थीटा डॉट, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, M R square theta dot. ये इसको चलिए कह देते हैं इक्वेशन सिक्स। तो यहाँ पे अब इसका पुट करेंगे value M R square theta dot d by d t. अब del L upon del theta क्या होगा, ये जीरो के इक्वल होगा क्योंकि यहाँ पे थीटा नहीं है, थीटा डॉट है, तो इसका जो डिफ्रेंशिएशन होगा जीरो के इक्वल होगा। फिर देखिए क्या होता है, अब इसको हम लोग यहाँ पे इस तरीके से लिख सकते हैं। तो अब इसका डिफ्रेंशिएशन जो हो रहा है वो जीरो के इक्वल आ रहा है, मतलब टाइम के रिस्पेक्ट में ये चेंज नहीं हो रहा है। तो जब कोई चीज़ टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज नहीं होती तो इसका मतलब क्या है, कांस्टेंट है। तो M R square theta dot is equal to constant, जिसको हमने एल कह दिया, क्या कह दिया, एल। ये है हमारा इक्वेशन नंबर सेवन और इसका हम बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं, तो इसको आप ध्यान से समझिएगा। तो ये आपको समझ में आया। अब चलिए आगे समझते हैं।
तो आगे आप देखिए, देखिए अब यहाँ पे जो एरिया स्वेप्ट कर रहा है उसको हमने कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर लिया है। यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट और यहाँ पे ये जो हमारा है आर, ये क्या है, आर है। तो देखिए ये आर है तो इस तरीके से इसको हम लिख सकते हैं आर डी थीटा। क्या लिख सकते हैं, R D theta. R D theta हमने लिख दिया। अब देखिए एम को यहाँ पे हम लोग रिप्लेस कर देंगे वन बाई टू से, जो हमारा इक्वेशन सेवन है यहाँ पे एम को हम लोग रिप्लेस कर देंगे वन बाई टू से। तो यहाँ पे हो जाएगा one by two R square theta dot बराबर कांस्टेंट, इसको इक्वेशन एट कह देते हैं। क्या कह देते हैं, एट। अब देखिए area covered by radius vector O A हमें निकालना है। तो एरिया इसको चलिए अब राइट एंगल ट्रायंगल मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल। तो D A is equal to हो गया one by two into base into altitude, तो R into R D theta. ये आपको समझ में आया। तो D A is equal to हो जाएगा one by two R square D theta. Clear. अब देखिए एरियल वेलोसिटी जो होता है वो हम क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं टाइम के रेस्पेक्ट में। हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं कि भाई टाइम के साथ में जो एरिया होता है वो कांस्टेंट होता है। तो D A by D T आपको निकालना पड़ेगा। D A by D T is equal to क्या हो जाएगा, one by two R square, यहाँ पे भी टाइम के रिस्पेक्ट में, यहाँ पे भी टाइम के रिस्पेक्ट में, तो D theta by D T हो जाएगा। देखिए यहाँ पे डी टी डी टी, तो one by two R square और D T by D T, D, D theta by D T को हम लिख सकते हैं थीटा डॉट। क्या लिख सकते हैं, थीटा डॉट। आपको पता है already, is equal to constant. ये हमारा है इक्वेशन नाइन। क्या है हमारा इक्वेशन नाइन। तो इस तरीके से हमने इसको सॉल्व किया है। आई होप ये आपको क्लियर होगा। अब चलिए आगे इसको देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए aerial velocity of the body moving under central forces become constant. तो ये हमारा जो है सेकेंड लॉ आ गया है। क्यों क्यों आ गया, देखिए क्योंकि हमारा जो एरियल वेलोसिटी है वो कांस्टेंट आ गया है। अब इसको हमने इक्वेशन एट का यूज करके लिखा है। D A by T T D T निकाला हमने, जो इक्वल आया है one by two R square theta dot के, और ये हम ऑलरेडी कांस्टेंट ला चुके हैं इक्वेशन एट से। तो ये आपका केपलर्स का सेकेंड लॉ आ चुका है, ये आपका केपलर्स का सेकेंड लॉ आ चुका है। अब चलिए आगे हम लोग फर्स्ट और थर्ड को ड्राइव करते हैं। तो ये सेकेंड लॉ है, तो अब आगे चलिए देखते हैं। तो अब हमें लैग्रांज इक्वेशन ऑफ मोशन निकालना पड़ेगा कोऑर्डिनेट आर के लिए। हम थीटा के लिए निकाल चुके हैं, देखिए यहाँ पे हम लोग थीटा के लिए निकाल चुके हैं इसी का लैग्रांज इक्वेशन ऑफ मोशन। अब हमें किसके लिए निकालना है, आर के लिए। तो आर के लिए कैसे निकाला जाए, तो देखिए आर के लिए निकालने के लिए यहाँ पे हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। यहाँ पे डी बाई डी टी, पहले हम लोग del L bar del L by del R dot निकालेंगे। क्या निकालेंगे, del L by del R dot. तो कैसे निकालेंगे, पहले आप इसको देखिए यहाँ पे ये, तो इसमें आप del L by del R dot कैसे निकालेंगे, del L by del R dot, इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए आर डॉट के रिस्पेक्ट में, तो ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे आर डॉट नहीं है, और इसका कुछ ना कुछ वैल्यू आएगा। तो क्या आएगा इसका, इसका आ जाएगा एम आर डॉट। क्या आ जाएगा, एम आर डॉट, क्योंकि यहाँ पे टू से टू कैंसिल हो जाएगा, टू आगे आ जाएगा। तो del L by del R dot क्या आ गया आपका, एम आर डॉट। तो यहाँ पे देखिए हमने क्या लिख दिया, del L by del R dot की जगह पे एम आर डॉट। क्लियर है। अब del L by del R निकालते हैं, ये, ये टर्म तो इसका डिफ्रेंशिएशन चलिए करते हैं। तो देखिए यहाँ पे अब हमें पूरा का पूरा आर के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, यानी del L by del R निकालना है, del L by del R, इसको आप ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे आर नहीं आर डॉट है। इसका डिफ्रेंशिएशन कुछ ना कुछ होगा, क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे हमारा हो जाएगा टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा एम आर और थीटा डॉट स्क्वायर, ठीक है। फिर इसका देखिए ये आर के रिस्पेक्ट में होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा minus del V by del R, तो ये आपका आया del L by del R. तो अब इसको भी हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या आया M R theta dot square, देखिए यहाँ पे M R theta dot square minus del V by del R, तो यहाँ पे माइनस लगा हुआ ऑलरेडी, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे ये प्लस हो जाएगा, ब्रैकेट खुलेगा तो ये प्लस हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, आप ध्यान से देखिए। अब देखिए आगे क्या होता है, आगे यहाँ पे हम इसको डिफ्रेंशिएट जब करते हैं यहाँ पे टाइम के रिस्पेक्ट में, तो एम आर डबल डॉट हो जाएगा और इज इक्वल टू यहाँ पे minus del V by del R is equal to minus del V by del R, मतलब इसको इधर भेज रहे हैं। और यहाँ पे M R theta dot square है, तो यहाँ पे थीटा डॉट स्क्वायर के यहाँ पे हम लोग L square M square R square to the power four लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं देखिए, इसको हम लोग इक्वेशन सेवन के हेल्प से लिख रहे हैं। इक्वेशन सेवन जो है वो हमारा ये है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं theta dot is equal to, देखिए ये एल के इक्वल है तो theta dot is equal to हो जाएगा यहाँ पे एम आर स्क्वायर, सॉरी यहाँ पे L by M R square होगा, L by M R square. ये है आपका थीटा डॉट की वैल्यू। मैंने आपसे कहा था सेवन का यूज़ बहुत ज़्यादा होगा, तो थीटा डॉट जो है वो M L by M R square के इक्वल है। तो यहाँ पे देखिए थीटा डॉट स्क्वायर है तो यहाँ पे एल स्क्वायर हो जाएगा, M square R to the power four हो जाएगा। समझ में आया आपको यूजिंग सेवन। तो और सॉल्व करते हैं तो इसको, तो M R double dot is equal to minus del V by del R हो जाएगा, प्लस यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, एक एम से एक एम, तो नीचे एम बचेगा और नीचे आर क्यूब बचेगा और ऊपर एल स्क्वायर। फिर M R double dot is equal to minus del V by del R is equal to minus del by del R L square two M R square. देखिए इसको हमने इस तरीके से लिखा है, क्यों लिखा है, क्योंकि हम इसका डिफ्रेंशिएशन जब करेंगे तो हमको यही चीज़ मिलेगा। तो आप करके देख लीजिए इसका डिफ्रेंशिएशन, तो आपको यही चीज़ मिलेगा सेम टू सेम, तो इसलिए हमने इसको जैसे लिख दिया। फिर देखते हैं क्या होता है, M R double dot is equal to minus del by del R, दोनों में से कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे V plus L square by two M R square, ये इक्वेशन नंबर टेन हम कह देंगे। अब हमारा सॉल्व होने वाला है, बस मल्टीप्लाई करना है हमको आर डॉट से दोनों साइड में इक्वेशन टेन के। तो यहाँ पे आर डॉट से मल्टीप्लाई और यहाँ पे भी हम लोग आर डॉट मतलब D R by D T लिख सकते हैं आर डॉट को। आर डॉट का मतलब क्या होता है, D R by D T, यहाँ पे आर, आर डॉट लिखे, दोनों साइड मल्टीप्लाई। तो above equation can also be written as this. देखिए इसको हम लोग इस तरीके से भी लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपको यही मिलेगा। देखिए इसको भी देख लीजिए, देखिए यहाँ पे D by D T वन, इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे हमें यही मिलेगा one by two M R dot square. ऐसा हमने इसलिए लिख दिया है क्योंकि इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो one by two into two M R dot, इसका फिर से डिफ्रेंशिएशन होगा क्योंकि यहाँ पे टाइम के रिस्पेक्ट में है तो चेन रूल लगेगा, तो आर डॉट का क्या हो जाएगा आर डबल डॉट, टू से टू कैंसिल, तो M R dot R double dot, यही चीज़ तो आया, समझ में आया आपको, बिल्कुल सेम टू सेम लिख दिया। और यहाँ पे देखिए डी आर से डी आर कैंसिल हो जाएगा और हम लोग लिख देंगे यहाँ पे D by D T V plus L square by two M R square, बिल्कुल सेम टू सेम। फिर देखिए आगे क्या होता है, डी बाई डी टी, यहाँ पे हम लोग इसको इस तरफ ले लेंगे, इसको इस तरफ ले आएंगे, दोनों को कॉमन ले लेंगे, तो इधर आएगा तो ये प्लस हो जाएगा one by two M R dot square and plus L square two M R square plus V is equal to zero. यहाँ पे जीरो लिखा हुआ है आपका, क्या लिखा हुआ है जीरो, क्योंकि सबको इधर भेज रहे हैं। ये इक्वेशन नंबर इलेवन है आपका, क्या है इक्वेशन नंबर इलेवन। फिर चलिए आगे इसको सॉल्व करते हैं, तो D by D T one by two M R dot square plus यहाँ पे एल के जगह पे हम लोग फिर वही वैल्यू रखेंगे, कौन सी वैल्यू रखेंगे एल के जगह पे, एल के जगह पे हम लोग क्या रखेंगे M R square theta dot, क्या रखेंगे M R square theta dot. तो यहाँ पे एल स्क्वायर है तो हो जाएगा M square R to the power four theta dot square, समझ में आया आपको, बाकी नीचे वाला वही रहेगा, plus V is equal to zero, using seven यहाँ पे हमने लिख दिया है। अब आगे करते हैं तो D by D T is equal to one by two M R dot square plus one by two M R, यहाँ पे कैंसिल कर रहे हैं हम, एम से एम कैंसिल कर रहे हैं और आर स्क्वायर से R square theta dot square बचेगा plus V is equal to zero. ये आपको क्लियर होना चाहिए। अब देखिए ये जो आपका लिखा हुआ है वो एनर्जी है, क्या है एनर्जी, टोटल एनर्जी, ये काइनेटिक एनर्जी हो गया आपका, आपने इक्वेशन अभी पढ़ा था सबसे पहले याद करिए, तो ये आपका जो है ये काइनेटिक एनर्जी है और ये पोटेंशियल एनर्जी, तो इसको हम D E by D T is equal to zero लिख सकते हैं, वेयर ई इज टोटल एनर्जी, और ई जो आपका आ गया आप कांस्टेंट, यानी टोटल एनर्जी जो है वो क्या है कांस्टेंट है। तो अब अगेन फ्रॉम इलेवन, यानी कि इलेवन को और सॉल्व करते हैं, चलिए तो इलेवन हमारा ये है, इलेवन को और सॉल्व करेंगे तो D by D T one by two M R dot square plus L square by two M R square plus V is equal to zero, ये है हमारा। तो यहाँ पे देखिए इलेवन से हम ये वाला जो अंदर वाला टर्म है इसको हम लोग ई के इक्वल लिख सकते हैं, किसके इक्वल लिख सकते हैं ई के, तो हम लोग इसको ई लिख देते हैं और इसको अलग से सॉल्व करते हैं, तो E is equal to this. अब देखिए इसको इधर लाइए ई माइनस वी हो जाएगा, इसको इधर लाइए ये भी माइनस में हो जाएगा और ये इधर रहेगा। फिर देखिए क्या होता है, R dot square is equal to, बाकी हम इसको इधर भेज देंगे एम बाई टू को, तो एम बाई टू को जब आप इधर भेजेंगे तो टू बाई एम हो जाएगा, E minus V minus L square divide by two M R square, कुछ इस तरीके से हमने लिख दिया है। फिर देखिए आर डॉट स्क्वायर है तो हम इसको आर डॉट लाना चाहते हैं, तो क्या हो जाएगा इधर अंडर रूट हो जाएगा, अंडर रूट हो जाएगा, इसको हम कह देंगे इक्वेशन नंबर थर्टीन, ये हमारा इक्वेशन नंबर थर्टीन आ गया। आर डॉट को आप D R by D T भी लिख सकते हैं, ठीक है।
फिर देखिए फ्रॉम सेवन, फ्रॉम सेवन से हम जानते हैं इस तरीके से कि थीटा डॉट बराबर होता है D T by D theta, D theta by D T, इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। और L by M R square इसको हम लिख सकते हैं सेवन से। कैसे लिख सकते हैं भाई, आपको पता है कि थीटा डॉट बराबर L by M R square होता है, ये तो हमने ये लिख दिया। तो ये है थर्टीन, ये फोर्टीन, फोर्टीन को थर्टीन से डिवाइड करिए, तो फोर्टीन को थर्टीन से डिवाइड करते हैं तो देखिए कैसे डिवाइड करना है आपको। तो फोर्टीन है हमारा d theta by d t, ठीक है, और इसको डिवाइड करेंगे d r by d theta मान थर्टीन को, तो डी टी ऊपर जाएगा, डी आर नीचे आएगा, और डी टी से डी टी कैंसिल, तो एल एच एस पे आ जाएगा d theta, d theta by d r, क्या आ जाएगा d theta by d r, ठीक है, ये आ गया। फिर आर एच एस पे देखिए, आर एच एस पे देखिए फोर्टीन ऊपर रहेगा यानी एल, और ये डिनोमिनेटर में तो एम आर स्क्वायर और इंटू दिस, क्लियर। तो ये हमारा आया फोर्टीन को थर्टीन से डिवाइड करने पे। आगे चलिए सॉल्व करते हैं। तो आगे देखिए यहाँ पे हम लोग इसको लिखेंगे डी थीटा बराबर L D R, D R को उधर भेज दिया, एम आर स्क्वायर और इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं अंदर, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे two E M plus two K by M R square. इसको हमने कैसे लिख दिया, इसको हमने इस तरीके से लिख दिया using four, V is equal to होता है minus K by R, V is equal to minus K by R, equation number four याद करिए। तो यहाँ पे माइनस होता है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो के बाई आर हमने लिख दिया है, क्या लिख दिया है के बाई आर, और यहाँ पे टू बाई एम का जो मल्टीप्लाई हो रहा है उसको भी लिख रहे हैं, ये देखिए अंदर टू बाई एम का मल्टीप्लाई, बाकी तो सब सेम है ना, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए इससे मल्टीप्लाई करिए तो two L R square by two M R square R square, M square हो जाएगा यहाँ पे क्योंकि एम से एम का मल्टीप्लाई हो रहा है। अब यहाँ पे R is equal to one by U put करेंगे तो डी आर बराबर minus one by U square D U हो जाएगा डिफ्रेंशिएट करने पे। तो d theta is equal to हो जाएगा यहाँ पे एल और डी आर की जगह पे minus one by U square D U हो जाएगा, फिर एम और यहाँ पे आर के आर स्क्वायर की जगह पे हो जाएगा वन बाई यू स्क्वायर। बाकी क्या होगा two E by M plus two K by M R minus two से टू कैंसिल हो जाएगा, एल स्क्वायर यू स्क्वायर, यहाँ पे आर स्क्वायर के जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं वन बाई आर स्क्वायर की जगह पे ऊपर यू स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। ये, ये हमारा हो गया। On solving we get this. अब ये समझने वाला है, सबसे टफ स्टेप जो है ये आपको समझने वाला है। तो चलिए यहाँ से ये कैसे आया इसको देखिए, यहाँ पे देखिए डी थीटा बराबर हो जाएगा माइनस एल डी यू, क्यों, क्योंकि वन बाई यू स्क्वायर से one by U square cancel, ऊपर माइनस एल डी यू बचेगा, ठीक है। और एम को हम मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं अंदर, ये, ये इसका ये और ये खत्म हो गया। अब एम को मल्टीप्लाई कर दीजिए, एम को मल्टीप्लाई करेंगे आप अंदर तो क्या हो जाएगा यहाँ पे एम से एम कैंसिल, तो एम से एम आपका क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, तो टू एम ई बचेगा। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे वन बाई टू है और यहाँ पे एम है, तो ये अंदर आएगा तो एम स्क्वायर की तरह काम करेगा, तो एक एम से एक एम कैंसिल, ऊपर टू एम ई बचेगा, ठीक है। फिर ये एम स्क्वायर की तरह काम कर रहा है तो ऊपर टू एम के आर को लिख सकते हैं वन बाई यू, तो सॉरी हाँ वन बाई आर को लिख सकते हैं यू, तो यू हमने लिख दिया और ऊपर एम बचेगा क्योंकि ये एम स्क्वायर की तरह काम कर रहा है। फिर यहाँ पे देखिए minus L square U square, ऊपर एम स्क्वायर नीचे M square cancel, one by two. ये आपको स्टेप ध्यान से समझ में आया, नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से देखिए ध्यान से, बहुत ही सिंपल है। ये एम स्क्वायर की तरह काम करेगा, अंदर आएगा तो, अंदर आएगा तो क्योंकि वहाँ पे पावर वन बाई टू है। अब आगे देखिए d theta is equal to minus d U हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? ऊपर नीचे हम एल से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे ऊपर और नीचे एल से मल्टीप्लाई कर रहे हैं डिनोमिनेटर में। तो डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करने से फ़ायदा ये होगा कि जो डिनोमिनेटर वाला होगा वो नीचे जाएगा तो स्क्वायर की तरह बिहेव करेगा जब अंदर जाएगा तो, और एक एल जो ऊपर है वो एल से एल कैंसिल हो जाएगा, ये इससे कैंसिल हो जाएगा और ये आपका स्क्वायर की तरह अंदर बिहेव करेगा। तो यहाँ पे एल स्क्वायर, यहाँ पे भी डिवाइड बाई एल स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पे एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। फिर d theta is equal to minus d U हो जाएगा, two M E by L square plus यहाँ पे हो जाएगा M square K square by L to the power four. ये स्टेप कैसे आया आप ये समझिए, यहाँ इतना आपको समझ में आया, अब ये स्टेप कैसे आया इसको समझ लीजिए। तो इसको देखिए, ये वाला जो टर्म है, ये वाला जो टर्म है हमको two M K U by L square, इसको हम लोग कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, देखिए इसको सॉल्व करिए आप। तो इसको सॉल्व करते हैं, यहाँ पे देखिए A square plus B square minus two A B, फिर इसको खोल दीजिए ब्रैकेट, तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो आपका यही चीज़ तो आ गया, यही चीज़ तो आ गया है, मतलब ये वाला चीज़। तो इसीलिए हमने इसके जगह पे ये पूरा टर्म लिख दिया है, फॉर्मूला बनाने के लिए भाई, फॉर्मूला बनाने के लिए, इसलिए हमने ये टर्म लिख दिया है, ठीक। अब देखिए ये आपको इतना समझ में आया होगा आई होप। अब इस इक्वेशन को करते हैं इंटीग्रेट, तो इंटीग्रेट डी थीटा का थीटा हो जाएगा और इसका इंटीग्रेशन जो होगा वो कॉस इनवर्स में होगा। किसमें होगा? कॉस इनवर्स में। आपको मालूम है कि यहाँ पे जो इस जो कॉस इनवर्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, मतलब इसका इंटीग्रेशन क्या होगा। देखिए इसका इंटीग्रेशन हम किस फॉर्म में लिख सकते हैं, पहले इसको आप समझ लीजिए। इसका इंटीग्रेशन जो है वो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, देखिए जो होता है जैसे कि मान लीजिए minus one by under root A square minus X square, कुछ इस तरीके से आपने पढ़ा है। तो ये जो होता है आपका होता है कॉस इनवर्स। क्या होता है? कॉस इनवर्स यहाँ पे, और यहाँ पे होता है एक्स बाई ए, इस तरीके से ये आपका इंटीग्रेशन होता है। तो यही फॉर्मूला हम लगाने जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे हो जाएगा आपका, कि यहाँ पे आपका हो जाएगा, इसको हम लोग रूट में लिखेंगे, रूट का स्क्वायर, तो इसीलिए ये रूट में रहेगा और ये वाला ऊपर आ जाएगा आपका। बहुत ही सिंपल है, ये cos inverse x by A का इंटीग्रेशन होता है। और यहाँ पे इंटीग्रेशन का कांस्टेंट क्या आएगा, theta zero, theta dot theta zero हम मान लेते हैं कांस्टेंट। फिर इसको इधर भेज दीजिए आप, तो कॉस इनवर्स से कॉस थीटा हो जाएगा और इसको आप भेजेंगे तो cos theta minus theta dot, और बाकी इसको आप ऐसे ही उतार देंगे ऐसे। फिर देखिए यहाँ पे आप क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। तो सिंप्लीफाई करने से क्या फ़ायदा, ये वाला इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, देखिए ये वाला इधर मल्टीप्लाई हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद में एम के एल स्क्वायर को हम इधर भेजेंगे तो प्लस में हो जाएगा और बाकी यू को हम अकेला छोड़ देंगे।
फिर u is equal to M K L square, यहाँ पे दोनों में से M K L square common लेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा ये वन के इक्वल हो जाएगा, क्योंकि रूट में है तो ये वन के इक्वल हो गया। और यहाँ पे टू ई एल स्क्वायर मतलब जो एम के एल स्क्वायर हमने कॉमन लिया उससे हमने डिवाइड कर दिया, cos theta minus theta zero, इस तरीके से ये आपका u is equal to आया है। अब आगे सॉल्व करते हैं, चलिए इसको देखिए। आपने माना था कि u is equal to one by R या r is equal to one by u, तो यहाँ पे u is equal to one by R हो जाएगा, आपने पहले ही लेट किया था। फिर यहाँ पे एम के एल स्क्वायर को फिर से कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे वन प्लस दिस रूट हो जाएगा और cos theta minus theta zero, इसको हम लोग फिफ्टीन कह देंगे। फिर एम के एल स्क्वायर को हम लोग सी मान लेंगे और इसको हम लोग ई मान लेंगे, ये सी और ये ई। ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि ये इक्वेशन नंबर सिक्सटीन हमारा बन गया है, जो कि इक्वेशन है कोनिक सेक्शन का in the form of polar coordinate, polar coordinate के फॉर्म में, पोलर कोऑर्डिनेट में हम लोग निकाल रहे हैं। तो ये आपका कोनिक सेक्शन का इक्वेशन। अब कोनिक सेक्शन बहुत सारे होते हैं, पैराबोला, हाइपरबोला, इलिप्स, सर्किल, ये सब होते हैं। तो हमें दिखाना है कि ये इलिप्स है। तो देखिए इट इसेंट्रिसिटी ई जब होता है लेस देन वन होता है, किससे लेस देन वन होता है, और एनर्जी जो होता है वो लेस देन जीरो होता है, तो पाथ जो होगा इलिप्स होगा। अब यहाँ पे देखिए अट्रैक्टिव फोर्स है तो एनर्जी जो होगा वो नेगेटिव में होगा। अट्रैक्टिव फोर्स के लिए एनर्जी नेगेटिव में होता है, तो जाहिर सी बात है इस कंडीशन को ये सेटिस्फाई कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए since the total energy of the system under central attractive force is negative, therefore the path travel by the ellipse, ellipse होगा। तो ये आपका केपलर का फर्स्ट लॉ आया। क्या आया? केपलर्स का फर्स्ट लॉ। तो यहाँ पे आपने देखा आपका केपलर्स का सेकंड लॉ आ गया है, areal velocity is equal to constant, और यहाँ पे फर्स्ट लॉ भी आ चुका है। अब चलिए थर्ड लॉ को ड्राइव करते हैं। तो थर्ड लॉ के लिए हम लोग इक्वेशन नंबर सिक्सटीन का यूज़ करेंगे, यानी कोनिक सेक्शन के लिए, कोनिक सेक्शन का जो इक्वेशन होता है। तो यहाँ पे हमने इस तरीके से इसको लिखा है। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे एस वन पी जो है, एस वन पी जो डॉट जो है उसको हम लोग चलिए मान लेते हैं आर वन, और S, S one Q dot जो है उसको हम लोग मान लेते हैं आर टू। इलिप्स में, इलिप्स में हमने मान लिया ये बात। अब देखिए आगे क्या होता है कि जब हम लोग इस डिस्टेंस को लेते हैं यहाँ पे इसी इक्वेशन में अगर मॉडिफाई करते हैं तो यहाँ पे थीटा माइनस थीटा डॉट जो होगा वो आपका कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगर इस तरफ बढ़ रहे हैं और इस तरफ बढ़ रहे हैं तो वन एट्टी हो जाएगा। तो जब यहाँ पे आप zero theta minus theta dot, जब ये पूरा का पूरा टर्म हट जाएगा, जीरो के इक्वल रहेगा, तो यहाँ पे कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, तो यानी one by R one is equal to C one plus E, ये एक इक्वेशन बनेगा जिसमें R one is equal to one by C E one plus E, ये इक्वेशन नंबर सेवनटीन हो जाएगा। क्लियर? ठीक इसी तरह से अगर इस डिस्टेंस को आप ले रहे हैं आर टू को, तो आर टू में आपको वन एट्टी यहाँ पे पुट करना पड़ेगा। कॉस वन एट्टी की वैल्यू जो होती है वो होती है माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस ई हो जाएगा, वन माइनस ई हो जाएगा, one by R two is equal to C one minus E, R two की वैल्यू आपका one by C one minus E, ये इक्वेशन नंबर एटीन हो जाएगा। तो अब यहाँ पे देखिए, यहाँ से यहाँ की डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ की डिस्टेंस, यानी पूरी, पूरी डिस्टेंस, तो पूरी डिस्टेंस का अगर आधा डिस्टेंस लेंगे तो आपका सेमी मेजर एक्सिस आएगा। क्या आएगा? सेमी मेजर एक्सिस। और इसी का हमें काम है, सेमी मेजर एक्सिस का। वही तो टाइम पीरियड के स्क्वायर का क्यूब, क्यूब के प्रोपोर्शनल होता है, इस तरीके से कुछ। तो यहाँ पे सेमी मेजर एक्सिस जो होगा वो होता है A is equal to R one plus R two by two, यानी पूरे डिस्टेंस का आधा होगा।
तो देखिए यहाँ पे आर वन और are to को हम ऐड कर रहे हैं, तो देखिए वन बाई यहाँ पे हो जाएगा, कितना हो जाएगा, यहाँ पे टू है पहले से तो टू लिख देंगे, मतलब एवरेज ले रहे हैं, तो यहाँ पे वन बाई टू पहले से लिख दिया हमने, और सी दोनों में कॉमन है, सी हमने ले लिया, बाकी one plus E one minus E को हम अंदर जोड़ रहे हैं, ठीक है। फिर ए इज इक्वल टू हो जाएगा वन बाई सी, यहाँ पे आपका हो जाएगा one by C one minus E square. इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा, बहुत ही सिंपल, आपको एलसीएम लेना है बस। तो यहाँ पे वन प्लस वन टू हो जाएगा, ई से ई कैंसिल हो जाएगा ऊपर, और टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो one by C one minus E square आ जाएगा, कोई ज़्यादा टफ नहीं। फिर ए इज इक्वल टू आपका ये हो जाएगा, कैसे हो जाएगा भाई ये सोच रहे होंगे आप, तो ये आप सोच रहे हैं जो, उसको हमने लिख दिया है जो हमने कांस्टेंट माना था, M K L by M K L square को हमने सी माना था तो इसके जगह पे ये लिख दिया, और ई की जगह पे हमने ये माना था तो इसके जगह पे ये इसका स्क्वायर लिख दिया है। अब यहाँ पे माइनस लगा हुआ है तो ब्रैकेट खुलेगा तो ये माइनस आ जाएगा प्लस के जगह पे। तो इसको अब चलिए सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करना बहुत आसान है, वन से वन कैंसिल हो जाएगा और ये आपका एम के एल स्क्वायर का इससे मल्टीप्लाई होगा, तो आप सॉल्व करेंगे तो आपको A is equal to minus K by two E मिलेगा। बहुत आसान है इसको सॉल्व करना, कोई ज़्यादा टफ नहीं है। कैसे सॉल्व करना है देखिए, एम से एम कैंसिल हो जाएगा, एक के से एक के कैंसिल हो जाएगा, एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, कितना आया minus two E by K, one by minus two E by K आया, पलट देंगे तो माइनस के बाई टू ई आएगा। इस तरीके से सॉल्व करना है आपको। तो ए आपने निकाल लिया है, मतलब सेमी मेजर एक्सिस। अब आपको सेमी माइनर एक्सिस की जरूरत है। सेमी माइनर एक्सिस होता है B is equal to A one minus E square, ये फॉर्मूला होता है इसेंट्रिसिटी के साथ में। तो इसमें भी वैल्यूज को रखिए ए और वन माइनस ई स्क्वायर की वैल्यू आपका ये है। इस तरीके से आप यहाँ पे भी देख सकते हैं और यहाँ पे भी देख सकते हैं। इसका स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे माइनस माइनस आ जाएगा क्योंकि माइनस लगा हुआ है। और इसको चलिए सॉल्व करते हैं, तो वन से वन कैंसिल हो जाएगा, आपका ये टर्म बचेगा। ए को हम minus K by two E लिख सकते हैं, यहाँ पे ला भी चुके हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक के ऊपर टू ई है तो इसको हम लिख सकते हैं वन बाई ए, उल्टा लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ए है और एक के यहाँ पे छूट जाएगा, देखिए यहाँ पे एक के यहाँ पे छूट जाएगा क्योंकि के स्क्वायर है, और के बाई टू ई जो होता है वो कितना होगा, यहाँ पे टू ई बाई के जो होगा वन बाई ए के इक्वल होगा। तो K by two two E by K को हम लिख देंगे वन बाई ए और एक के आपका यहाँ पे रह जाएगा, और एल स्क्वायर को एल स्क्वायर लिख देंगे बाई एम। फिर यहाँ पे देखिए ये आपका ए के इक्वल है तो ए ही रखिए, अंदर जाएगा तो ए स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि रूट में नहीं है, अंदर A square minus minus plus A square L square A M K. अब ए से ए कैंसिल हो जाएगा, ऊपर ए बच जाएगा, ए एल स्क्वायर एम के, ये आपका आया। तो बी इज इक्वल टू आप लिख सकते हैं, बी इज इक्वल टू आप लिख सकते हैं under root A L square by M K. तो ये आपका ए है, ये आपका बी है, ठीक है। अब एरियल वेलोसिटी हम जानते हैं D A by D T is equal to one by two R square theta dot, ये हम निकाल भी चुके हैं। एरियल वेलोसिटी आप यहाँ पे देख सकते हैं one by two R square थीटा डॉट निकाल चुके हैं। तो ये हमने लिखा है। अब देखिए थीटा डॉट जो होता है वो L by M R square के इक्वल होता है। इक्वेशन नंबर सेवन का यूज़ करके हमने इसको L by M R square के इक्वल लिख दिया है। यहाँ पे फिर इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे इसको चलिए सॉल्व करते हैं तो क्या आता है हमारा, तो इसको सॉल्व करने पे हमारा आ जाएगा एल बाई टू एम। क्या आ जाएगा, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, एल बाई टू एम आ जाएगा। तो D A by D T is equal to L by two M आ गया है। तो D T is equal to हो जाएगा यहाँ पे, इसको आप इधर भेजेंगे तो two M by L D A हो जाएगा। D T is equal to two M two M by L D A. Integrate करते हैं एक साइकिल के त-, एक cycle over one full complete cycle, तो इंटीग्रेट करने से हमें टाइम पीरियड मिल जाएगा टी, क्या मिल जाएगा time period T, D T का इंटीग्रेशन, और इसका two M by L constant है, डी ए का इंटीग्रेशन करेंगे तो एरिया मिल जाएगा। Two M by L, area क्या होता है एलिप्स का, pi A B, pi into A into B. A क्या है सेमी मेजर एक्सिस और बी क्या है सेमी माइनर एक्सिस। फिर इसका स्क्वायर कर दीजिए तो T square equal to four pi square M square A square B square, मतलब इसका एल स्क्वायर। फिर T square equal to four pi square M square A square L square B square की जगह पे हम इसका स्क्वायर करके लिख सकते हैं, तो इसका स्क्वायर हो जाएगा A L square by K M. फिर यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है बिल्कुल, तो यहाँ पे कैंसिल कर दीजिए, क्या एक एम से एक एम कैंसिल हो जाएगा, एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, four pi square M by K into A square into A A cube. तो हम इसको लिख सकते हैं simply T square is directly proportional to A cube. ये है आपका केपलर्स का थर्ड लॉ, ये क्या है आपका थर्ड लॉ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तीनों लॉज आपके आ चुके हैं। ये derivation थोड़ा सा लेंदी है तो आप इसका बार बार प्रैक्टिस करें ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो। मैंने आपको सारे मैथमेटिकल स्टेप समझाने की कोशिश की है, आई होप आपको क्लियर होगा। इस वीडियो में इतना रखते हैं, आगे की वीडियोस में हम लोग कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। और अगर आपका classical mechanics वीक है तो आप पहले अर्लियर वीडियोस को चेक करें ताकि ये वीडियो आपको और अच्छे से क्लियर हो। तो वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.